दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। पिछले वीडियो में हम लोगों ने जो त्रिभुज के विभिन्न केंद्र होते हैं, जो अलग अलग सेंटर होते हैं त्रिभुज में, उनके बारे में पढ़ा था कि वो क्या होते हैं और कैसे मिलते हैं। अगर ये आपने अलग अलग ये चार जो केंद्र दिए हैं, ये अगर आपने नहीं पढ़े तो आप पहले पिछला वीडियो देख लीजिए। और ये त्रिभुज के अलग अलग प्रकार लिखे हुए हैं, एक्यूट एंगल ट्रायंगल या न्यून कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज। अगर ये सब चीज़ें आपको नहीं पता है तो पिछले वीडियो में हम लोग बिल्कुल बारीकी से, बिल्कुल जीरो से हम लोग शुरुआत कर चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे कि त्रिभुज में ये जो अलग अलग जो केंद्र हैं, ये केंद्र विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों में जो अलग अलग त्रिभुज हैं, इनकी स्थिति क्या होती है, ये कहाँ पर स्थित होते हैं, त्रिभुज के अंदर स्थित होते हैं या त्रिभुज के बाहर स्थित होते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं केंद्रक, या उसी को गुरुत्व केंद्र कहते हैं, उसी को सेंट्रॉइड कहते हैं इंग्लिश में। तो केंद्रक न्यून कोण त्रिभुज में कहाँ होता है, समकोण त्रिभुज में कहाँ होता है और अधिक कोण त्रिभुज में कहाँ होता है। तीनों प्रकार के त्रिभुज ये बने हुए हैं, एक न्यून कोण त्रिभुज बना है, एक समकोण त्रिभुज और एक अधिक कोण त्रिभुज। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं कि केंद्रक कहाँ पर होता है। सबसे पहले हम ये बता दें केंद्रक होता क्या है। आपको पहले हम लोग बता चुके हैं, बात कर चुके हैं, लेकिन फिर भी एक बार बता दें केंद्रक क्या होता है। त्रिभुज में एक मीडियन खींचिए, मीडियन या मध्यिका। मध्यिका क्या होती है? त्रिभुज के शीर्ष से सामने वाली रेखा के बीच वाले बिंदु को ऐसे मिलाना है आपको। ठीक, ये क्या है? त्रिभुज की मध्यिका है। शीर्ष से सामने वाली रेखा के मध्य बिंदु को मिलाना है। ठीक, इसी तरीके से इस शीर्ष से एक मध्यिका खींचना है और ठीक इसी तरीके से इस शीर्ष से भी एक मध्यिका आपको खींचना है। ठीक है, ये तीनों रेखाएँ जहां पर काटती हैं वही क्या होता है? केंद्रक। मध्यिकाएं या मीडियन जहां पर काटती हैं वो केंद्रक होता है। ठीक, तो न्यून कोण त्रिभुज में केंद्रक क्या है? ये केंद्रक या सेंट्रॉइड त्रिभुज के अंदर स्थित है। ठीक है, क्योंकि मध्यिका होगी तो त्रिभुज के अंदर ही होगी, मध्यिका त्रिभुज के बाहर तो जाएगी नहीं, तो मध्यिका त्रिभुज के बाहर नहीं जाएगी, तो न्यून कोण त्रिभुज में क्या होता है? त्रिभुज के अंदर होता है, त्रिभुज के अंदर। इसी तरीके से समकोण त्रिभुज में वेरी सिंपल, बहुत सरल है। इस शीर्ष से सामने वाली भुजा के बीच वाले बिंदु को मिलाना है या मध्यिका खींचना है। इस शीर्ष से एक मध्यिका खींचना है और इसी तरीके से इस शीर्ष से एक मध्यिका खींचना है। ठीक है, तो न्यून कोण त्रिभुज में भी जो केंद्रक होता है वो क्या होता है? त्रिभुज के अंदर, सॉरी समकोण त्रिभुज में। ठीक है, इसी तरीके से अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज क्या होता है? जिसका एक कोण नब्बे अंश से ज़्यादा होता है, ये कोण नब्बे अंश से ज़्यादा बनाया है। इसमें भी क्या करना है आपको, इस शीर्ष से एक मध्यिका खींचना है, एक इस शीर्ष से और एक इस शीर्ष से। ठीक है, ये है सेंटर जी। तो अधिक कोण त्रिभुज में भी मध्यिका क्या होती है? अधिक कोण त्रिभुज में भी जो केंद्रक होगा वो त्रिभुज के अंदर होता है। ठीक है, त्रिभुज के अंदर, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि लंब केंद्र, ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर जो तीनों प्रकार के त्रिभुज हैं उनमें कहाँ पर होता है, ठीक। तो पहले जल्दी से बात कर लें कि ऑर्थो सेंटर क्या होता है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। ऑर्थो सेंटर क्या होता है कि जब त्रिभुज में ऑर्थो सेंटर होता है कि त्रिभुज में शीर्ष से अभी हम लोग बीच वाले बिंदु को मिला रहे थे, ठीक है। ऑर्थो सेंटर क्या होता है, शीर्ष से, इस शीर्ष से सामने वाली भुजा पर आपको एक ऐसे परपेंडिकुलर खींचना है, ये यहाँ पर 90 अंश का कोण बनाया कर, ठीक है। ये मध्यिका नहीं है, मध्यिका क्या थी, सामने वाली रेखा के बीच वाले बिंदु को मिलाया था, ठीक। और ये क्या है, बोलते हैं शीर्ष लंब, ठीक। इसी तरीके से आपको तीन शीर्ष लंब खींचना है। कितने शीर्ष लंब खींचना है आपको, तीन शीर्ष लंब खींचना है, ठीक। दूसरा शीर्ष लंब खींचते हैं जो वहां पर 90 अंश का कोण बना है, एक ये है। इसी तरीके से तीसरा शीर्ष लंब ये, ठीक, ये यहाँ पर 90 अंश का कोण बना है यहाँ पे, ठीक। तीनों शीर्षों से सामने वाली भुजा पर एक हम लोगों को शीर्ष लंब खींचना है, ठीक है। तो वो जहां पर काटते हैं वही क्या केंद्र क्या कहलाता है आपका, लंब केंद्र। तो न्यून कोण त्रिभुज में लंब केंद्र क्या होता है, त्रिभुज के अंदर, त्रिभुज के अंदर ही आएगा ये केंद्र, ठीक है। अब देखते हैं समकोण त्रिभुज में ये क्या कहाँ होता है। समकोण त्रिभुज में लंब केंद्र की स्थिति अलग होती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए सामने वाला शीर्ष ये है, इस शीर्ष से इसके सामने वाली भुजा, एक शीर्ष से सामने वाली भुजा पर आपको लंब खींचना है, ठीक। अब आप लंब खींचेंगे तो यही भुजा तो 90 अंश का कोण बना रही है ना, ठीक है। एक बात और समझ लीजिए कि कोई भी एक बिंदु हो, ठीक है, और उसके सामने कोई भी रेखा हो, इस तरीके से ये स्थिति हो, और इस बिंदु से आपको इस रेखा पर अगर लंब खींचना हो, परपेंडिकुलर खींचना हो, तो केवल एक ही परपेंडिकुलर खींचा जा सकता है, ठीक है। तो अब इस त्रिभुज में क्या है, अगर इस बिंदु से इस रेखा पर परपेंडिकुलर खींचेंगे तो एक ही परपेंडिकुलर खींचा जा सकता है, अभी हमने बताया, तो ये एक ही यही खींचा जा सकता है और कोई नहीं, ठीक। अब इसके बाद एक तो रेखा ये हो गई आपकी, ठीक है, यही हो गया शीर्ष लंब। समकोण त्रिभुज में शीर्ष लंब क्या हो गया, यही हो गया। इसी तरीके से इस शीर्ष से, अब इस शीर्ष से इस रेखा पर खींचेंगे तो भी यही हो जाएगा, क्योंकि ये 90 अंश का है। अब ये दोनों रेखाएं देखिए कहाँ पे काट रही हैं एक दूसरे को, इस बिंदु पे, है ना। त्रिभुज, समकोण त्रिभुज में, राइट एंगल ट्रायंगल में आप जो शीर्ष लंब खींचेंगे तो शीर्ष लंब क्या होंगे, यही दोनों भुजाएं होती हैं समकोण त्रिभुज में, ठीक है, 90 अंश का कोण बनाने वाली भुजाएं। अब इस शीर्ष से, ये भी, ये त्रिभुज का शीर्ष भी है, सामने वाली भुजा पर अब आप खींचिए शीर्ष लंब, ठीक है, ये 90 अंश, ठीक। तो कुल मिला के तीनों शीर्ष लंब यही हुए ना, तीनों तीनों शीर्ष लंब इस बिंदु पर काटते हैं। ये कौन सा शीर्ष है, समकोण त्रिभुज में जहां पर 90 अंश का कोण बनता है वही होता है समकोण वाला शीर्ष, ठीक है। तो लंब केंद्र भी कहाँ होगा, यहीं पे, इसको कहते हैं समकोण वाला शीर्ष, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अधिक कोण त्रिभुज में लंब केंद्र की स्थिति कहाँ होती है।
ये एक अधिक कोण त्रिभुज है, ठीक है। हम लोग को क्या करना है, शीर्ष से सामने वाली भुजा पर लंब खींचना है। तीनों शीर्षों से खींचेंगे और वो तीनों लंब, तीनों वो जो शीर्ष लंब होंगे जहां पर काटेंगे वही केंद्र होगा, ठीक है। अब इस शीर्ष से इस पर खींचिए, ठीक, तो बिल्कुल सीधा आएगा, नब्बे अंश का कोण बनाना है तो यहाँ तो कहीं नहीं बनेगा त्रिभुज के अंदर। तो हम लोग क्या करेंगे, इस रेखा को आप आगे बढ़ा लीजिए ऐसे, अब शीर्ष लंब खिंच जाएगा, ये शीर्ष लंब, ठीक, नब्बे अंश का इस शीर्ष से खींच दिया, ठीक है। अब इसी तरीके से इस शीर्ष से, ये शीर्ष है ना, इस शीर्ष से इस रेखा पर, ये सामने वाली रेखा है, इस पर आप लंब खींचिए, कैसे खींचेगा, यहाँ अंदर तो नहीं बनता है कहीं भी, तो इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक, त्रिभुज की रेखा को अब ऐसे खींचेंगे, ठीक है। एक शीर्ष लंब ये है डॉट डॉट में, एक शीर्ष लंब आपका ये है, तो इन दोनों शीर्ष लंब को ऐसे आगे बढ़ाइए, देखिए कहाँ पर मिल रहे हैं, ये यहाँ पर, ठीक। अब दो शीर्ष से खींच लिए, तीसरे शीर्ष से खींचते हैं हम लोग, इस शीर्ष से सामने वाली भुजा पर नब्बे अंश का कोण, ये देखिए नब्बे अंश का कोण, ठीक है। लेकिन अब इसको कहाँ बढ़ाया जाएगा, इस वाले शीर्ष लंब को हम लोग पीछे बढ़ाएंगे इस तरीके से, तो ये यहाँ पर काटते हैं। तो अधिक कोण त्रिभुज में जो लंब केंद्र होता है, ठीक, लंब केंद्र मतलब जो शीर्ष लंब है वो तीनों शीर्ष लंबों का प्रतिच्छेद बिंदु या कटान बिंदु या जहां पर मिलते हैं, तो वो कहाँ है, वो है त्रिभुज के बाहर, ठीक। तो इसमें क्या हो जाएगा, त्रिभुज के बाहर, ठीक। अब परिकेंद्र और अंतःकेंद्र कहाँ पर होते हैं तीनों प्रकार के त्रिभुजों में, ये हम अगले वीडियो में बताएंगे, और उसमें परिकेंद्र और अंतःकेंद्र से संबंधित कुछ खास बातें भी बताएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताएंगे, ठीक है। धन्यवाद।